ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सौ दानों के उत्पादन हेतु कितने अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता है? What is the minimum number of meiotic division required to produce hundred grains? सौ, एक सौ पच्चीस, बीस या फिर एक सौ पंद्रह। तो देखिए इसमें होता क्या है कि जो सौ दानों का अगर उत्पादन करना है तो उसके लिए सौ एग सेल्स यानी कि सौ अंड कोशिकाओं और सौ पॉलिन ग्रेन्स की आवश्यकता होती है। अब सौ अंड कोशिकाओं की प्राप्ति हेतु सौ अर्धसूत्री विभाजन, जबकि सौ पराग कणों की प्राप्ति हेतु यानी पॉलिन ग्रेन्स की प्राप्ति हेतु पच्चीस अर्धसूत्री विभाजन की आवश्यकता होगी। अतः सौ दानों के उत्पादन हेतु कुल कितने अर्धसूत्री विभाजन की होगी? पॉलिन ग्रेन्स हो गया पच्चीस और एग सेल्स हो गया सौ, तो टोटल हो गया एक सौ पच्चीस। तो टोटल अर्धसूत्री विभाजन की कितनी की आवश्यकता होगी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा एक सौ पच्चीस, यानी कि बी ऑप्शन इसका करेक्ट हो जाएगा।